ग्यांद ट्रेजर में आपका स्वागत है और आप सुनेंगे हमसे मेस राशी का नौंबर का राशी फ़ल नौंबर दो हजार सपर मेस राशी ये नौंबर का महना आपके लिए आंतिक तक सहज और आत्म विस्वास से भरा हुआ होगा मेस राशी बाशी बाशी के नौंबर जो महना है वो इतना कुछ खास नहीं रहेगा कहीं कहीं पुरे महने में आपको कभी-कभी निराशा भी हाथ लगेगी तथ ये है कि परतेक विशेशिस्ति की उजना बनाई नहीं यह है कि यह मतलब नहीं है कि आप अभी भी इसमें से कुछ अच्छा नहीं कर सकते हैं आपको अपने समय समय पर अपने रिजाशा से निकल एक काम करना होगा कुछ आराम करना होगा और भुषी के लिए समय शक्ती कट्टी करनी पड़ेगी यह मेस राशी वालों के लिए खास बात है अब हम आपको बताएंगे आपके जो आर्थिक इस्थिती है आपकी पारिवारिक इस्थिती है आपसे वैवसायस रिलेटेड कुछ बाते बताएंगे आपको तुछे मेस राशी वाले आपका जो यह महिना है जहां तक आर्थिक पक्ष का सवाल है तो आर्थिक पक्ष में आमदनी के लिहाद से तो यह ठीक ठक रहेगा जहां तक स्वास्त का सवाल है तो बीपी के समस्ये वाली लोग अपने स्वास्त के परती सावधान रहे जहां तक केरियर का सवाल है तो बेवसाय करने वाले के लिए अच्छा समय नहीं रहेगा नौकरी करने वाले लोग सही होगी उसे नहीं उल्जें नहीं तो खानी हो सकती है जहां तक बेवाहिक इस्तिती का सवाल है तो बेवाहिक जिवन में उल्जेने बढ़ीगी और जो लोग रिलेशन्शिप में हैं उनके प्रणे समंदों में आपसी तालमीज में सुधा रहेगा अपने प्रिये के साथ अच्छी तरह बरताओ करें मुश्किल हालाग से उबरने में आपके धीवन साती के तरफ से ज़्यादा सही होग हासिल नहीं होगा परिवार के साथ शॉपिंग पर जाना संभव लग रहा है लेकिन शॉपिंग जेव परभाड़ी भी पर सकती है दोस्तों का रुख आपके परती सहयोग्यातम करेंगा और वे आपको खुश रखेंगे किसी भी चीज़े हताश होनी के जरूत नहीं है हो सकता है कि ये केवल जोस्तिती रहेगी वो अस्थाई रहेगी तो मीठी सुला करने के लिए हर किसी से तयार रहेगा अपने शरी का संबान करें आप इस समय अत्यदिक निर्धारित की गई गती में बहुत लंबे समय तक नहीं रह सकते हैं जो हताशा है जो निराशा है तो धन्यवाद आप हमारी चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीचिए धन्यवाद